कोविड के बाद 2021 में फुलकारी ने 9 कॉंसेंट्रेटर गिफ्ट किये थे लाल हॉस्पिटल को और यहां से करीब 11 फैमिलीज ने डेट साल में 18 फैमिलीज ने इंका इस्तमाल किया टाइम टू टाइम हमारे पास हमने यह ऑक्सिजिन कॉंसेंट्रेटर्स किये हैं और हमारे पास यह है मेडिकल बैड है पेशेंट मॉनिटर है आईवी स्टैंड है वाकर्स है और वीलचेर है एर मैड्रिस हैं फूड ओवर ट्रॉली है मैं एक्चिली एर मैट्रिस होने डूनेट कीता है अराउंड टेन डिज बैक मेरे मेरे फादन लोगा था सी ते मैं उनों देख्या वड़ी अच्छी कंडिशन सी ते आई वस तिंकिंग कि मैं कि ते डूनेट कर सकता है पूरी मेंटेनेंस करके ही वापस दिया जाएगा ताकि वो लोगों को यह नहीं लगना चाहिए कि वो पुराना समान यूज कर रहे हैं उनको समान ऐसी कंडिशन में मिले कि वो यूज कर सके सूबे विच बहुत सारे लोग समाज सेवा कर देनें लेकिन आज जासी तो आनुए कैसी सेवा दिखान जा रहे हैं जो की सब नो वकरी है जिते की करदी रहन वाली औरतां वालो एक प्रयास किता गया कि जड़े करदाय विच मेडिकल एकुपमेंट होंदेने उस दा लंग लोग प्रयास कीता गया ताकि एसी विच की वीली चाह रही तके सिन देलावा करदी और RS लोग प्रयास किता गया तकि ऐसी उना लोक का नूँ सुहुलिया दे सकिया के जड़ी है दे तो वांजे रहें दे साड़े नाल सुसाइटी दे चेयर परसन में जूद है मैंडम किस तरह दमाग चाया कि एस चीजा करनी है चाहिए कोविड नाल कोविड के टाइम पे बहुत जादा सब की आँ पे मतलब मुश्किल हुई जादा इसकी सरानों यान हमेरे को बहुत जादा इसका धन्यावाद मिला इसी आइडिया को आगे लेके जाते हुए हमें यह रिलाइज हुआ कि ऐसी कोई चीज की जरूरत है घरों में पेशेंट को मैनेज करने के लिए हॉस्पिटल में तो फेसिलिटीज होती है घर पे हमें सब के पास कुछ ना कुछ होता है क्योंकि टाइम टाइम से कुछ ना कुछ चीजों की जरूरत पड़ती है तो हमने सब का यहां पर संक्रा किया है यह सब इस्तमाल कर सकते हैं इसका कोई रेंटल नहीं चार्ज करेंगे इसमें क्या-क्या चीज आपकी तरफ से अब यह दीरे दीरे बड़े गई आज भी हमें कॉल जाइए हमने अपने मेंबर्स को इसका जानकारी दी है हमें अल्रडी कॉल जा गई है कि वह क्या-क्या देना चाहते हैं कि इतनी ओरतों को दोरा यह सब शुरू किया गया है सिह हमारी में स्ट्रेंथ है 400 मेंबर्स क्या दूनेट करना चाहते हैं क्या-क्या चीजिए कर सकते हैं मैंने जैसे आपको का होम मैनेज्मेंटस, को मैंनेज्मेंट के लिए पेशैंट मॉनितों हो गई एर मैट्रेसेज हो गए, फूट ट्रॉली हो गए, वीलचेर हैं हमारे पास, ऐसी अलग अलग चीज़ें, मेडिकल बेड्स हैं, यह इत्यादी है. तो कितनी जरूरत है इस चीज़ की? बहुत जादा जरूरत है, I think हमारे सब के घरों में बुजोर्ग भी होते हैं, टाइम से वक्त वक्त से कोई ना कोई बिमार होता है, तो यह चीज़ों के जरूरत जरूर पढ़ती है. तो किस देख सकते हैं, किस तरह दिमाग चाया है, किस तरह दा इक बैंक और लंगर भी एसेन कहा सकते हैं, ता इक लाइब्रेडी भी कहा सकते हैं, किस तरह तो केड़े कड़ी चीज़ा आपने करा चुले के आओं? मैं एक्चुली एर मैट्रेस होने डोनेट कीता है, आराउंड टेन डेस बैक मेरे फादन लोगा था सी, ते मैं उनो देखिया, बड़ी अच्छी कंडिशन सी, ते आई वस तिंकिंग कि मैं कि ते डोनेट कर सका, ते मैंनो टीना दा कॉल आया कि इस तरह सी स्टार्ट कर रह जा रही हैं ने, तो चीज़ा जरी हैंने कि छोट छोटी चीज़ा भी हो सकतिया ने, जिच़ धर्बा मेटर है या ऑक्षिजन चेक करने वसे मशीन ना हों दिया ने, या होर भी जड़े छोट छोटे बैड्स हों देने, और डोनेट किते जा रहें ता कि लोग का दा में पराला कीता गया मैं इदा फिर कौन कौन होएगा हम सब होंगे फुलकारी मेंबर्स होंगे हां और उनकी फैमिलीज हैं अगर कोई बाहर का भी आना चाहे तो वो भी आ सकता है तो क्या चीजे डिनेट करेंगे यह जैसे इसमें जो जो चीज जरुएत पड़ती है कोविट सिटिजन्स देनाल कई वरी फ्रैक्चर्ज हो जान देने कई वरी टेंपररी बेसिस थे उनानू वीलचेर दी जरूरत होंदी है वाकर्स दी जरूरत होंदी है ब्लाट प्रेशर एक्विपमेंट थोड़े दिना वास्ते मॉनिटर करन वास्ते होंदा है बजाए कि खरीदन को लो अगर सड़े को ले उपराला होवे तो जरूर कर सकते ने के बॉरो किता और उनू अच्छी हालत विच वापिस किता ताके किसे होर देवी काम आ सके एना एक्विपमेंट दी लाइफ काफी होंदी है मगर पांचे मीने या दो चार मीने यूज करन तो बाद असी एना हम कॉंसेंट्रेटर के साथ करते आए हैं जब भी कॉंसेंट्रेटर जाते थे तो उसके आने के बाद उनको सैनिटाइज कराया जाता और उसके बाद हमारे पास इन हाउस टेकनिकल टीम है वो उनको एक बार चेक करती थी कि वह वाख़ी प्रॉपर गुड कंडिशन में है क पुरी मेंटेनेंस करके ही वापस दिया जाएगा ताकि वो लोगों के काम लोगों को यह नहीं लगना चाहिए कि वो पुराना सामान यूज कर रहे हैं उनको सामान ऐसी कंडिशन में मिले कि वो यूज कर सके और भी लोगों को आप मेसेज देना चाहेंगे कि इस मोहीम में जुड़े ताकि इससे लोगों का फायदा होगा हांजे बिलकुल जितने आएं उतना अच्छा है विक्वाज ये चीजों की तो जरूरत पढ़ती रहती है जितने लोग जुड़ेंगे उतना आगे उतनों का भला कर सकते हैं फुलकारी का मकसद ही यह है कि इंडिविज्व तोर पे आप कई बर नहीं मदद कर पाते हो किसी की चाकर भी एक प्लाटफॉर्म मिल जाता है फुलकारी के जरीए प्लाटफॉर्म के थुरू आप ऐसे अभ्यान में जुड़के आप अपना कॉंट्रिबूशन दे सकते हैं सोसाइटी को इंडिविज्व के तोर पे यह नहीं हो पाता है प्लाटफॉर्म दिखा रहे हैं तुसी देखो कि एक वील्चेर है किसी ते कर्चसी ओल यांदी गी तो उस तो बाद होर भी जरे मेडिकल एक्विप्मेंट ने ओल यांदी ने तो पर सरहना है ना लेडिस जी करनी चाहिए जड़े की लेडिस तुसी देख सकते हूँ अप प्लाच चलता रहना है सीमा महेश्वरी जी वी साथे मेंबर ने और उना ने ओफर वॉलन्टरी ओफर किती कि मैं एक्विप्मेंट नू समेटांगी और उदी सही वर्तों भी होएगी वापस आएगी ते उदी री हॉलिंग सैनिटाइजेशन और री चेक सारा करन गे जन सिरफ आपने करदा कूडा ना बार करदा तुसी देखो के चीज़ा जिरियां नहीं थे दितियां गी याने ओधी तस्वीर एक वार फिर साजी कर रहे है तो एक कार बनाया गया तो उस करदे विच्छे तुसी देखो एक्विप्मेंट जिरे ने जिरे रखे गे रहे ज बहुत सारी होर वी मेडिकल एक्विप्मेंट ने जिना थी की कराच जरूर थोंदी है वह थे दिते गयने चाहे ऑक्सिजन कंसेंट्रेटर होन या होर वी जरे बेड होन या होर वी जरे छोट ठोड़ी चीज़ा होन तो एक प्रयास किता गया तुसी देखो बकादा एक कार जरा है वो बनाया गया है तो इस करदे विचा के कोई भी व्यक्ति अगर तुसी देख दिया कि समाच बहुत सारी चीज़ा होन दिया ने जिदे विच की क्या जन्दा है कि वाल अफ चैरिटी होन दी है होर भी बहुत सारी चीज़ा होन दिया ने लेकिन हून एक वखरा प् दोनेशन पैसेच नहीं बलकि मेडिकल एक्यूपमेंट जरे हुंदर जरे छुट-छुटी चीज़ा ने तो अडे करना दे विच ओनान डूनेट किता जा सदा है ताकि असी जरे मरीज ने जरे कि इसनों फोर्ड नहीं कर सकते ओनानों असी सहाहिता दे के उना दी जिन्दगि कियां बचा सकी है कैमरा में नजी देनाल समित खन्ना ग्रेट पंजाब टीवी अमरित सार